नवश्कार दोस्तों मैंने हशर्मा आप सबका वेलकम करती हूँ कुनली टीवी की खास पेशकर आज का राशीफल में इस शो में हम आपको बताते हैं आपके दिन भर का हाथ तो चलिए मेंस से लेकर मीन राशी के राशीफल के साथ आपको बताते हैं आज का खास उपाय लेकिन उससे पहले हम बात करेंगे आज के पंचांग की तो चलिए सबसे पहले शुरुआत करते हैं आज के पंचांग की आज का पंचांग आज दिन है शनिवार का दिनाग 17 अक्तूबर 2020 शुकल पक्ष हिंदु मास अश्वीन तिथी प्रतिपदा नक्षत्र चित्रा रहेगा आज का योग है विश्कुम्भ और करन किस्तंद रहेगा आजकी खास दिन पर सूर्य तूला राशी में गोचर करेंगे और चंदर तूला राशी में रहेंगे आजका विजी इत्मूर्थ हिएगा सुब़ 11 बज के 45 मिनट से तो पहर 12 बज कर 31 मिनट तक आज का रहुकार रहेगा सुबह 9 बज कर 17 मिनट से सुबह 10 बज कर 43 मिनट तक आज का दिशा शूल पूर्व की तरफ रहेगा तो फिलाल पूर्व की ओर आप यात्रा करने जा रहे हैं तो उसको टाल दे आज मिशेश क्या है नवरातरी आरंभै घट स्थापना है तूला स्क्रांती है चलिए अब आपको बताते हैं आज के महाउपाए के बारे में आज का महाउपाय है देवी मा को लाल चुनरी ना रियल बांध कर अर्पित करें तो चलिए अब बात करते हैं राशिवल की राशिवल में सबसे पहले बात करेंगे पहली राशी मेश की मेश राशिवालो आज दिन अच्छा रहने वाला है आज मन अध्यात्म की और लेगेगा आज आपको व्यपार में बढ़िया मुनाफ़ा हो सकता है सेहत के मामले में दिन अच्छा रहने वाला है रिश राशी वालों की बात करें तो आज रुके हुए कामों में गती आने लगीगी लेकिन सलाह भी दी जाती है कि बेवजे किसी का मन ना दुखाएं जीवन साथी के साथ तालमेल बनाएंगे तो काम में व्रिधी होगी सेहत के लिहाज से दिन बढ़िया रहने वाला है मिथुन राशी की बात करते हैं मिथुन राशी वालों आज घर में किसी धार्मिक कारे का जयोर्जन हो सकता है आज संतांट पक्त से कोई शूप समाचार आपको मिल सकता है, जीवन साथी से कोई उपहार आपको मिल सकता है, लेकिन सिहत का ध्यान रखें करकर राशी की बात करते हैं करकर राशी वालो आज घर पर महमान भी आ सकते हैं आज के दिन बिजनसमेंस के लिए पैसा लेकर आने वाला रहने वाला है आज आप किसी समार्ट सेवा से जूट सकते हैं सिहत का ध्याना के मौसमी बिमारियां आपको तंग कर सकती है सिंग राशी की बात करते हैं सिंग राशी वालो दिन योजनाओं को पूरा करने का है आज स्टेडी के मामले में स्टूडेंट्स के लिए दिन अच्छा रहने वाला है अगर आज आप कोई प्रतियोगिता परिक्षा में भाग लेने जा रहे हैं तो निश्चे ही सफलता मिलेगी बात करते हैं कन्या राशी वालो की कन्या राशी वालो दिन अच्छा रहने वाला है आपको कहीं से धनलाब हो सकता है आज घर में महाल भी अच्छा बना रहेगा करन्या राशी वाले अपने पार्टनर को कोई तौफा जरूर दें सेहत के लिहाज से दिन अच्छा है तौला राशी की बात करते हैं तौला राशी वालो आज कोई नया काम शुरू करनी की सोच रहे हैं तो दिन बहुत अच्छा है लेकिन एक सला भी दी जाते है कि वानी पर नी अंतरन रखें बेवजे किसी का दिल न दुखाएं आज भार खाक खाना खाने से बचे पेट तमस्य आपको तंकर सकती है वरिश्चिक राशी वालो की बात करें तो वरिश्चिक राशी वालो आज का दिन मन शान्त रहेगा आसपास का महौल खुश्णुमा बना रहेगा परिवार से समंदिद अच्छी जगा पर कहीं खर्चा हो सकता है इस राशी के छात्र आज पहल की के नए अस्तर आपको मिलेंगे प्रतियोगिता परिक्षा के तियारी करे शात्रों को आज नए मौके मिलेंगे मकर राशी की बात करें मकर राशी वालो आज आपको धहरे से काम लेना चाहिए आपकी तरक्की में कुछ अर्चने आ सकते हैं लेकिन अपनी सूजबूच से आप सारे काम बना लेंगे आज आपके मित्र आपके घर आ सकते हैं, डीनर पर आप कहीं बाहर जाने का प्लान भी मना सकते हैं बात करते हैं कुम राशी वालों की, कुम राशी वालों आज दिन मांगलिक कारियों में लगेगा आज अविवाहित जोडों के घर शादी की बात हो सकती है कोई भी फैसला लेने से पहले बड़ों की राय जरूर ले चातरों का मन पढ़ाई में कम ही लगेगा बात करते हैं अगली और आखरी राशी मीन की मीन राशी वालों आज दिन भर आप नई उर्जा खुद में महसूस करेंगे आज विदेश से कोई शूप समाचार आपको मिल सकता है अपने सीक्रेट्स को किसी के साथ बिल्कुर साजाना करें जीवन साथी के साथ संबंध आपके मजबूत होंगी तो फ्रेंट्स आज के लिए बस रता हैं कल फिर से हाजिर होंगे आज के राशी फल के साथ तब तक देखते रहें कुनली टीवी लेकिन जाने से पहले हमारा यूट्यूब पेज कुनली टीवी सब्सक्राइब और फेस्बूक पेज कुनली टीवी लाइक करना ना भूलें धन्यवाद